Hello everyone, welcome back to our YouTube channel examtrackcentre. देखो, इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं कोरोना वायरस के बारे में। हम पढ़ेंगे इसके अंदर सार्स वायरस, dna rna के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा मैं, rt pcr kya h, CT value क्या होती है और pulse oximeter जो है किस काम आता है, और कोरोना वायरस के लक्षण और घरेलू उपचार जो है हम कैसे कर सकते हैं कोरोना वायरस के। तो ये सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे, तो ध्यान से देखना इस वीडियो को। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। देखो, सबसे पहले तो कोरोना वायरस क्या है। कोरोना वायरस जो है इसको नाम हम शॉर्ट फॉर्म में ये बोलते हैं covid19, जो कि 2019 के अंदर आया था, तो इसलिए इसको covid19 कहा जाता है। COVID19 is the disease cause by new corona virus called SARS CoV two. SARS CoV two है, इसके अंदर टू नाम आ रहा है। फर्स्ट जो है वो कब आया था उसके बारे में यहाँ भी पढ़ेंगे हम। इससे पहले हम ये देखते हैं कि डब्ल्यू एच ओ ने जो इसको डिस्कवर किया वो कब किया। 31 दिसंबर 2019 को इसकी छानबीन हुई कि भैया सार्स है। ध्यान रखिएगा कि 31 दिसंबर 2019 को डब्ल्यू एच ओ ने ये कंफर्म किया था कि ये जो वायरस है ये सार्स का ही है। इसमें सबसे ज़्यादा केसेस जो हैं वो निमोनिया के केसेस आए थे। कहाँ पे आए थे? सबसे पहले वुहान सिटी के अंदर आए थे, जो कि चाइना में है। अब हम पढ़ते हैं सार्स कोविड वन जो है वो कब आया था और कहाँ आया था। सार्स कोविड जो है फर्स्ट जो है इसका देखो, सार्स का मतलब क्या है, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। मतलब ये जो है पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम के साथ जो वायरस लगता है ये उसको इफेक्ट करता है पूरा। ये सबसे पहले ऑब्जर्व किया गया था 2002 में और 2005 के अंदर ये पूरा का पूरा जो है ख़त्म हो गया था। ये गोंगडोंग के अंदर, चाइना के अंदर सबसे पहले ऑब्जर्व किया गया था सार्स। इसके अंदर टोटल केसेज आए थे 8096 से केसेज आए थे और वर्ल्ड में लगभग 30 कंट्री के आसपास जो है ये फैला था। और इसमें डेथ जो है 774 के आसपास जो है डेथ हुई थी, लगभग 800 के करीब जो है डेथ हुई थी इसके अंदर, और लगभग 8100 के केस के आसपास इसके केस आए थे टोटल। तो ये था सार्स जो कि फर्स्ट आया था 2002 के अंदर और 2005 तक ये सर्वाइव हुआ था। 2005 के बाद इसके कोई भी केसेज नहीं आए जब तक 2019 नहीं आ गया। 2019 के एंड में सीखे सार्स जो है उसका दूसरा रूप जो मिला आपको उसको हम बोलते हैं फिर सार्स कोविड टू। ये जो है ऑब्जर्व किया गया था सबसे पहले 2019 के अंदर, 31 दिसंबर 2019 के अंदर ये डब्ल्यू एच ओ ने कंफर्म किया कि ये सार्स ही है। इसके सिम्टम क्या-क्या थे? इसके सिम्टम थे बुखार आना, सूखी खांसी, थकान, ये मेन जो है तीन सिम्टम थे। बाकी जो है नॉर्मल सिम्टम बहुत सारे थे, जैसे आंखों का लाल हो जाना या फिर सिर दर्द होना, कमर दर्द होना, ऐसे बहुत सारे सिम्टम थे इनके। अब हम पढ़ते हैं कि सार्स जो है, सार्स कोविड टू जो है, इसको डिटेक्ट कैसे करते हैं एक ह्यूमन बॉडी के अंदर। तो सबसे पहले तो उसका क्या लिया जाता है, सैंपल लिया जाता है, नाक से या मुंह से जो भी लार है उसका सैंपल लिया जाता है सलाइवा का। फिर उसको क्या करते हैं, लैब में लेके जाते हैं उसको टेस्टिंग के लिए। अब टेस्ट कौन सा होता है, वो वो टेस्ट होता है, उसको हम बोलते हैं R T P C R. R T P C R का मतलब है reverse transcription polymerase chain reaction. Reverse transcription, देखो रिवर्स है, उल्टा है, ट्रांसक्रिप्शन मतलब एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में हम कन्वर्ट कर रहे हैं। पॉलीमराइज चेन रिएक्शन, जो भी रिएक्शन है चेन की, उसको पॉलीमर फॉर्म में, जो भी है पॉलीमर फॉर्म में, उसका रिवर्स ट्रांसक्रिप्ट कर रहे हैं हम, मतलब उल्टा कर रहे हैं उसका। किस किसका उल्टा कर रहे हैं अभी हम देखेंगे। देखो सबसे पहले तो ये पढ़ो कि जो वायरस है कोरोना वायरस, उसके अंदर जो है, उसके एटम के अंदर क्या है, rna है। rna अगर बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं तो आप लोगों ने पढ़ रखा होगा कि rna क्या होता है, raibonucleic acid. एक ह्यूमन बॉडी के अंदर दो टाइप के एसिड होते हैं, ये एक होता है raibonucleic acid और एक होता है dioxyraibonucleic acid. जो dna होता है वो जेनेटिक इफेक्ट होते हैं, dna और rna जो है जेनेटिक आते हैं आदमी के अंदर। जो ये कोरोना वायरस जो है इसका एक एटम जैसे ये है, इसके अंदर जो है देखो ये है rna जो है इसके अंदर है। ये rna जो है हम सीधा डिटेक्ट नहीं कर पाते, इसको डिटेक्ट करने के लिए हमें इसको ट्रांसक्रिप्ट करना पड़ेगा, इसको चेंज करना पड़ेगा, इसकी फॉर्म को चेंज करना पड़ेगा। किस फॉर्म में हमें इसको लेके आना पड़ेगा, इसको हमें लेके आना पड़ेगा dna की फॉर्म में, dioxyraibonucleic acid की फॉर्म में। तो उसको हम बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। देखो dna को rna में कन्वर्ट करने को हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन, और rna को dna में कन्वर्ट करने को हम बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। तो ये दो कॉन्सेप्ट है, ट्रांसक्रिप्शन और रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। इसके अंदर हमें rna को dna में कन्वर्ट कर रहे हैं तो इसमें रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन यूज आता है, आरटीपीसीआर हम जिसको हम बोलते हैं। अब देखो ये rna है और एक dna का जो ये डायग्राम है, देखो इसके अंदर rna के तो अंदर जो है एक ही साइकिल एक ही रिंग आपको नॉर्मल फॉर्म में अगर आपको याद करना है तो इसको एक ही साइकिल इसमें दिख रही है आपको, और dna के अंदर जो है दो साइकिल दिख रही है आपको, है ना। तो ये दो साइकिल जो है डिटेक्ट होती हैं यूजिंग RT-PCR। RT-PCR के थ्रू जो है हम इस dna को डिटेक्ट कर सकते हैं कि ये dna जो है किस चीज़ का है, किसका है, सार्स का है या फिर कुछ किसी और का है।
अब जो इसके अंदर ये जो साइकिल बन रहे हैं ना, इसको हम बोलते हैं C T value. C T value हम किसको बोलते हैं? साइकिल थ्रेशोल्ड। इसका मतलब है साइकिल्स जो हैं कितने आ रहे हैं एक dna के अंदर, वो होती है ct value. अब इस ct value से हम कैसे पता लगाएंगे कि वो जो बंदा है जिसकी ct value इतनी आ रही है वो पॉजिटिव है, नेगेटिव है या फिर कैसा है। तो उसकी एक थ्रेशोल्ड जो है डिफाइन की गई है, जिसको हम ये देखो ये फ्लोरोसिन लिखा है। फ्लोरोसिन का मतलब जो भी है एक स्पार्किंग है, काइंड ऑफ कि स्पार्किंग आती है जब सीटी की वैल्यू जो है कितनी आती है उसके आसपास। जितनी ct value कम होती है ना, उतना ही जो है कोरोना ज़्यादा घातक होता है। ct value क्या है? साइकिल्स हैं। साइकिल्स देखो, जैसे हम कोई भी साइकिल के पेडल मारते हैं तो ज़्यादा अगर घुमाएंगे तो ज़्यादा थकान होगी हमें, तो कम घुमाएंगे, अगर उस कम घुमाने में ही हमें कोरोना का पता लग रहा है तो इसका मतलब उसके अंदर कोरोना क्या है, ज़्यादा है। लेकिन ज़्यादा अगर पैडल मारेंगे और ज़्यादा पैडल मारने के बाद आपको कोरोना डिटेक्ट हो रहा है तो इसका मतलब हमें कोरोना क्या है, कम है। तो ये है इसकी थ्रेशोल्ड वैल्यू। इससे वैल्यू ज़्यादा होती है मोस्टली जो केसेज आते हैं 19 से 20 के, 20 से ज़्यादा होती है ct value, 20 से 40, 20 से 35 के आसपास जो है इसके बीच में जो है नॉर्मली लोगों के जो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं उनकी वैल्यू जो है इनके बीच में लाई करती है। अब इसके बीच में जो लाई करती है तो जिसकी वैल्यू 19-20 के आसपास है उसको कोरोना ज़्यादा है और जिसकी वैल्यू 30 से ऊपर है उसको कोरोना कम है। अब हम ये नहीं बता सकते कि जिसको कोरोना के लक्षण जो हैं, कोरोना वायरस जिसके अंदर ज़्यादा है उसकी डेथ होगी या नहीं होगी। ये डिटेक्ट, ये जो है कौन बताएगा? ये बताएगा कि उसके अंदर जो है इम्यूनिटी पावर जो है कि कैसी है, कितना वो उसने अच्छा खाना खाया है अभी तक, जो लाइफ उसने स्पेंड की है वो, तो उसके अकॉर्डिंग जो है इम्यूनिटी के अकॉर्डिंग उस आदमी का डेथ होगी या नहीं होगी उससे पता लगेगा। तो मेन काम इसके अंदर क्या है, इम्यूनिटी का है। तो इम्यूनिटी आपको स्ट्रॉन्ग करनी है, मेन ये है। तो किसी का भी ct value जो है 19-20 के आसपास है तो ज़्यादा आप ये ना कहें कि भाई ज़्यादा कोरोना है मेरे तो ज़्यादा लक्षण है मैं मर सकता हूँ। लेकिन जिसकी ct value इसके आसपास है तो इसका मतलब उसको कोरोना ज़्यादा है, तो उसको और अच्छा खाना खाना चाहिए, बार-बार जो है गर्म पानी पीना चाहिए। जो घरेलू उपचार है मैं, मैं आपको वो बताऊंगा कि कौन-कौन सी चीज़ें आपको सेवन करनी चाहिए। देखो ये मैंने बता दिया कि जिसकी ct value ज़्यादा होती है उसको कोरोना वायरस जो है कम होता है। अगर कोरोना वायरस का जल्दी पता लग जाए तो इसका मतलब ये है कि उसके अंदर वायरस ज़्यादा है। कहने का मतलब ये है कि जिसकी ct value कम है, जिसका मतलब ये है कि अगर हम पेडल मार रहे हैं तो हमें जल्दी पता लग रहा है कोरोना का, तो इसका मतलब उसके कोरोना ज़्यादा है। अगर ज़्यादा ct value है इसका मतलब हमें ज़्यादा कोशिश करनी पड़ रही है, ज़्यादा पेडल मारने पड़ रहे हैं, तो हमें उसके बाद पता लग रहा है। इसका मतलब जिसकी ct value कम है उसको कोरोना ज़्यादा है।
सिटी के अंदर जो साइकिल है ना, वो साइकिल ये dna वाले साइकिल हैं। जैसे एक साइकिल इज इक्वल्स टू ये एक रिंग है, दूसरी साइकिल ये दूसरी रिंग है, तीसरी साइकिल ये तीसरी रिंग है, चौथी साइकिल ये चौथी रिंग है। अब ये dna और rna का क्या काम है, एक मैसेज को ट्रांसफ़र करना होता है इस rna को, इसके थ्रू जो है ये मैसेज ट्रांसफ़र के काम आते हैं। ज़्यादा डीपली इसके अंदर नहीं पढ़ेंगे हम dna और rna, क्योंकि ये बायोलॉजी का टॉपिक है, तो बायोलॉजी आपको अगर आती है तो आपने पढ़ रखा होगा, अगर नहीं आती है तो ज़्यादा पढ़ने की इसकी ज़रूरत है नहीं। अब घर पर कैसे चेक करें कोरोना वायरस को? अब क्योंकि हॉस्पिटलों में ज़्यादा कोई भी नॉर्मल अगर फीवर आता है तो भी आप हॉस्पिटल में जाएंगे तो भी वहाँ पे काफ़ी भीड़ होती है, तो इसकी वजह से आपको काफ़ी टाइम लग सकता है। और ऊपर से अगर आपको कोरोना नहीं है तो कोरोना होने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं हॉस्पिटल में। तो हॉस्पिटल में जाने से अच्छा आप अपने घर पे भी चेक कर सकते हैं इसको। कैसे चेक करेंगे? देखो आपको क्या यूज करना है, pulse oximeter यूज करना है। इसके अंदर pulse oximeter जो है ये क्या काम आता है, ये आपकी पल्स मेजर करने के काम आता है। इसके अंदर मेनली तीन चीज़ें होती हैं, S P O two, P I और P R B P M, ये तीन चीज़ें हैं। तो इन तीन चीज़ें क्या क्या हैं ये सब देखते हैं हम। देखो SpO2 जो है ये क्या है, saturation of peripheral oxygen, means ये ऑक्सीजन लेवल को बताता है, हमारे ब्लड के अंदर ऑक्सीजन लेवल जो है कितना है। अगर कोई भी नॉर्मल पर्सन है तो उसके अंदर SpO2 जो परसेंटेज है वो 95 एंड उसके ऊपर मिलेगी। अगर किसी की भी SpO2 जो है 95 से कम है तो इसका मतलब उसे चेक करवा लेना चाहिए कि कोरोना है या नहीं है। हो सकता है जिसका शुगर लेवल या फिर कोई उसको बीमारी है तो ऑक्सीजन लेवल थोड़ा सा कम हो जाता है, 90 या 85 के आसपास भी चला जाता है। लेकिन जिसका भी ऑक्सीजन लेवल 80% से कम है तो उसको फोर फोर श्योर जो है कोरोना वायरस है। तो जिसको भी 80% से कम है उसको अपना मेडिकल ट्रीटमेंट ले लेना चाहिए। सेकंड है परफ्यूजन इंडेक्स, इसका कोई काम नहीं है कोरोना वायरस के अंदर, लेकिन इसकी जो वैल्यू है 2 से 20% के बीच में होनी चाहिए वो एक नॉर्मल आदमी के लिए। थर्ड है पल्स रेट, ये भी इंपॉर्टेंट बनती है। पल्स रेट जो है कोरोना वायरस के अंदर नॉर्मल जो पल्स रेट है एक आदमी की वो कितनी होती है, 60 से 80 के बीच में। अगर इससे कम है या फिर इससे ज़्यादा हो रही है तो इसको मतलब आपको कुछ बीमारी है, कोरोना वायरस हो सकता है, तो वो आप चेक करवा सकते हैं। मेन इसमें आपको क्या चीज़ ऑब्जर्व करनी है, ये S P O two, S P O two जिसका लेवल कम है उसका मतलब उसको कोरोना वायरस है। देखो कुछ एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ कि कैसे रीड करते हैं अब हम। देखो ये मेरे पास कुछ pulse oximeter के इमेजेज हैं, तो इसमें आपको बताना है कि S P O two percentage कितना है, PI कितना है और हमारी Heart beat कितनी है, पल्स रेट कितनी है। तो वो सब चीज़ें इसके अंदर तीनों चीज़ें लिखी हुई हैं। किसी किसी के अंदर pulse oximeter के अंदर सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ें आती हैं, जैसे इस वाले के अंदर ओनली Heart beat आ रही है और S P O two percentage आ रहा है।
बाकी तीसरी जो PI है वो इसके अंदर नहीं आ रही है। बाकी PI तो हमारा काम का है भी नहीं कोरोना वायरस के लक्षण के केस में, बाकी कोई और बीमारी है तो PI भी काम आती है। देखो इसके अंदर 95% है, इसका मतलब उसका ऑक्सीजन लेवल सही है। PI जो है 13.5% है, मतलब 2 से 20 के बीच में है, ये भी सही है। 79 जो है Heart beat है, 60 से 80 के बीच में होनी चाहिए Heart beat, तो ये भी सही है आपका। इसके अंदर देखो SpO2 percentage है 98, इसका मतलब ये सही है। PI है इसके अंदर 2%, तो ये भी सही है। और Heart beat जो है 76 है, ये भी सही है। तो ये नॉर्मल पर्सन की रीडिंग है, किसी भी नॉर्मल पर्सन की। इसके अंदर देखो 98% ऑक्सीजन लेवल है, सही है। 76 इसके अंदर Heart beat है, तो Heart beat भी इसकी सही है। इस pulse oximeter की ये दोनों चीज़ें सही हैं। तो इसके अंदर PI नहीं है, तो ज़रूरी नहीं है PI वाला आप ख़रीदें, या फिर आप ये दो वाला खरीद सकते हैं, बाकी तीन वाला खरीदोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। अब हम पढ़ते हैं कि घरेलू उपचार कैसे करें। मान लो आपको थोड़ा बहुत कोरोना, आपका ऑक्सीजन लेवल थोड़ा बहुत कम हो रहा है, तो आपको कैसे उपचार करना है, आपको क्या-क्या चीज़ें लेनी है। तो आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा जो है गर्म पानी पीना चाहिए और गर्म दूध पीना चाहिए। देखो गर्म दूध के अंदर जिंक जो है काफ़ी पाया जाता है, जिंक की अमाउंट भी कम हो जाती है कोरोना वायरस के अंदर, तो जिंक की भी भरपूर मात्रा आपको लेनी है। और जिंक जो है जैसे अंडे हो गए, दूध हो गए, तो इसके अंदर जिंक पाया जाता है, तो ये इनका सेवन आप ज़्यादा से ज़्यादा करें। अंडे तो आप अच्छे से खाएं, क्योंकि इसके अंदर कोरोना वायरस के अंदर जो है गला जो है ख़राब हो जाता है, जुकाम हो जाती है, तो जो गर्म चीज़ें हैं उनको आप खाएं। विटामिन सी की भरपूर मात्रा लें। विटामिन सी जो है डब्ल्यू बी सी बनाने के काम आता है, वाइट ब्लड सेल्स जो होती हैं, और वाइट ब्लड सेल्स जो है इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है। तो डब्ल्यू बी सी बनाने के लिए विटामिन सी हमें लेना पड़ेगा, और विटामिन सी जो है पाया जाता है गाजर, पालक के अंदर और हरी सब्जियों में। तो ज़्यादा से ज़्यादा इनका सेवन करें, गाजर, पालक और हरी सब्जियों का। तो ये था पूरा कोरोना वायरस। अगर आपको समझ में आया है pulse oximeter के बारे में, RT-PCR kya h, dna rna के बारे में आपको समझ में आया है, तो कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताना। इस पे जो है आने वाले एग्जाम्स में जो है क्वेश्चन पूरा पूरा बनता है, तो क्वेश्चन आने के चांसेस भी इसके ऊपर होते हैं। आपको क्वेश्चंस की अगर पीडीएफ चाहिए तो मेरे को मेल कर देना, या फिर इसमें कमेंट करके मेरे को बताना है ना, मैं क्वेश्चन जो है बना के आपको सेंड कर दूंगा पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर। पूरे का पूरा जो है ये पूरा लेक्चर जो है पीडीएफ फॉर्मेट में आपको मिल जाएगा।